तो इस तर्णम है जहां से पसलियां इधर भी जाती है और इधर भी जाती है यहां कि बीच के अब आपने पॉजशन यह लहने हैं बिल्कुल करीब आजा है बौडी के यह मिला लें बिल्कुल दो लाने से वही आपका जो यह अपने हाथ को फिर इस पॉइंट पर रखें दूसरे हाथ को ठीक या रखें उगलियों को इंटर लॉक करें और उपर रखें और दबाएं कहां से यहां से इतना कम से और अगर हमें सीखना है शरू में तो इस से सीख सेंगे यह सौ बार की स्पीड है अब इसमें देख रहे हैं यह दब रहा है और उपर क्यों आता है हमारी जो पसलियां होती है रिप्स होती है वो स्प्रिंग की तरह काम कर लिए यानकि ऐसे हैं गोल उने कारण क्या है है यह दबती है तो यह रिकॉयल होकर उपर अपने आप आप आजाते हैं यह नहीं होता कि दब गई तो दबी रह जाए जाएगा यह बड़ी में फ्लेक्सिवल है अर जब आप इसे पुष्ट करते हैं तो यह खुझ ऊपर उठके आ जाती है वाफिस भाते हैं फिर उट जाती है लेकिन और जगे का आप करेंगे शिर को तो पहली बात ही अंदर ही जाएगा अब चला गया तो वाफिस है तो वाफिस नहीं क्या होगा उट नहीं आए तो बिल्कुल ही तोटती है अगर आप सेंटर अधे छस्तर दबाते हैं कभी नहीं तूटती लेकिन अगर वाई चांस तूट जाए गल्ती से थोड़ा इधर हो गए तो तूट सकती है तो तूटने का मतलब हमेशा जरी रहेगा टूट ली पहले से तूटी पड़ी यह से करने पर टूट गई हैं सिर्व तीव घृपbenता नहीं चलता हुआ जली पड़ी थि मैंने से यह नहीं दिया शाथी से होन आ रहा था मैंने दिया मुह शेन आ रहा था मेंनें CPR नहीं दिया उंगली कटी पड़ी ती मैं जब दबारा दद तो खूण ज्यादा निकल रहा था तो मैंने इसलिए CPR नहीं दिया नौ प्रुबा है CPR फांसी है CPR poison है CPR सापने डसा ज़ोता है CPR तो चाती में चोड़ लगी है और CPI तब तक जारी रहता है जब तक पास्पोर्ट सपोर्ज आप आए में